आज मंजूर के सूइब में पीजा ब्रेड बना रही हूं जो कि बहुत इजी है घर में काफी चीज़ें अवेलेबिल होंगी जैसे कि कौन है और रेड कैपसिकम है ग्रीन कैपसिकम है अनियन्स के मैंने क्यूब्स काटके रखें पनीर है है हेलेपिनोंस है और यह मोजिला च यह एक चीज स्प्रेड है जो कि मैंने घर में ही बना लिए अगर आपको नहीं मिले तो कोई बात नहीं चलता है इसको पूरा स्प्रेड करना है अच्छा चीज स्प्रेड कर लीजिए आपको जितनी चाहिए अब जैसे यह चीज स्प्रेड हो गई चारों तरफ अब स्क्यूपर मैं पीजा सॉस श्प्रेड करूंगी बहुत एजी पांच मिट में बन जाता है आप चीज स्प्रेड नहीं भी करेंगे तो भी टेस्टी बनता है आपको जितनी चाहिए और बहुत अच्छा बनता है खाने में भी बच्चों को पसंद आएगा अब इसके उपर में थोड़े आनियंस रखूंगी चोटी चोटी क्यूब्स में काटे हुए ग्रीन कैप्सिकम थोड़े थोड़े मतलब आप एक दो दो सब जगा स्प्रेड कर लीजे और आपको जितना चाहिए जितना पसंद करते हैं तो रेट कैप्सिकम कौन कौन ज़्यादा पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं पनीर चोटी चोटी क्यूब्स पनीर के यह हेलेपिनोस है इसको भी डाल दीजिए अगर आपके पस हेलेपिनोस नहीं है और आप क्या डालें तो आप विनेगर में मिर्ची को सोख करके रख दीजिए शाम को आप यूज करेंगे तो हेलेपिनोस जैसी हो जाएगी खटी-खटी पर आप यूज कर सकते हैं तो आप इजी है यह मैंने हेलेपिनोस डालती है अब इसके उपर मैं चिली फ्लेक्स डालूंगी आपको जितना पसंद है कम तो कम डालिएगा अब मैं इसके उपर मॉजला चीज स्प्रेड करूंगी और जितनी चाहिए आपको ज्यादा चाहिए ज्यादा आप डालिए बच्चों को जैसे पसंद आती है अब इसको मैं एक दो मिट के लिए पैन में डालके गैस भी बनाऊंगी मैं अच्छा डाल सकते हो अब इसके उपर मैं और गिनो डालूंगी थोड़ा सा और इसको एक दो मिट के लिए मैं लिट लगा के धकन लगा के सेकोंगी मैं दिखाते हूं आपको मैंने बटर डाल दिया है मैल्ट हो गया है अब यह मैं ब्रेट पीजा डाल रही हूं इसको मैं ढखके दो मिनिट के लिए यह मैं ढखके रख दूँगी जब तक यह थोड़ा चीज मल्ट हो जाए यह ब्रेट पीजा रेड़ी हो गया है जो कि इसे तीन से चार मिनिट त्री टू फोर मिनिट में आप तवे पे सेख के बना सकते हैं और जब तक सेखे जब तक ही वह चीज मल्ट हो जाए अब उसके उपर मैंने थोड़ी सी सॉस डाल दीजिए डाल दीजिए आप लो और रेड़ी है आप खाईए बच्चों को खिलाईए झाल दीजिए